तो ये देखो दोस्तों, फाइनली 2024 का paper हमारे पास आ ही गया है। जैसा मैंने आपको बताया था सेम उसी तरीके से paper आया है, देख सकते हो। मैं आपको इसका Solution भी बताऊंगा इस वीडियो में करके, जो कि कोड है 801 डी एच डी, ठीक है, एच डी कोड है। और मैं आपको बताया था ना कि ऐसा ही paper आएगा और वैसा ही paper फंस गया, जो कि सौम्या सोनी जी ने भेजा है व्हाट्सएप पे। तो मैं इसको निकाल के आपको दिखा रहा हूँ। तो देख लो ये, अब इसको चलो Solution मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले कुछ निर्देश वगैरह रहेंगे, वो सब तो आपने देख लिए होंगे। अब देखते हैं इसमें कौन कौन से क्वेश्चन आए हैं, उन क्वेश्चन का भी Solution आपको बताते हैं। देखो यहाँ पर सबसे पहला जो क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है हिंदी साहित्य के श्रेष्ठ निबंधकार, आलोचक एवं इतिहासकार के रूप में जाने जाते हैं, तो ये रामचंद्र शुक्ल जी जाने जाते हैं। फिर सेकंड नंबर है महादेवी वर्मा द्वारा रचित रेखा चित्र है। इनकी कौन सी रेखा चित्र है महादेवी वर्मा द्वारा रचित, तो वो है अतीत के चलचित्र, ये भी सबको पता है। उसके बाद नेक्स्ट है कोणार्क के रचनाकार। कोणार्क के रचनाकार कौन है, तो कोणार्क के रचनाकार है जगदीश माथुर, ये वाला सही होगा। फिर चौथा नंबर, चलो चांद पर चलें, ये किसकी रचना है, तो ये रचना है जयप्रकाश भारती की रचना है। मैं आपकी सारी रचनाएं बता दे रहा हूं। फिर तूफानों के बीच रचना विधा है, कौन सी विधा है, ये है एक रिपोर्ताज, पांचवा हो जाएगा डी, ठीक। फिर आता है छठवां नंबर, केशवदास किस काल के कवि है, केशवदास कौन से काल के हैं, तो केशवदास है रीति काल के कवि, बी वाला सही होगा। जिनका भी ये paper रहा मिला लो, यही एकदम सही होगा, आपने भी अगर किया होगा तो बिल्कुल सही है। फिर भारत भारती के रचनाकार, भारत भारती के रचनाकार मैं कितनी बार आपको बताया हूं ये वाला क्वेश्चन कि ये होगा मैथिली शरण गुप्त। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। फिर देखो समयावधि वाला, मैं आपको बताया था ना कि एक समयावधि जरूर से आएगा, चाहे शुक्ल युग आ जाए या फिर आधुनिक काल आ जाए या फिर कोई सा भी आए, एक जरूर से आएगा। तो इसमें देखो भारतेंदु युग का आ गया, भारतेंदु युग की समयावधि है, तो भारतेंदु युग की समयावधि क्या है, ये अठारह सौ अड़सठ से लेकर उन्नीस सौ तक वाला सही होगा। फिर ये सुमित्रा नंदन पंत की रचना नहीं है, इसमें से कौन सी रचना है जो कि सुमित्रा नंदन पंत की नहीं है, तो इसमें से जो युगा अच्छा है ये बता रहा है, जैसे देखो युगांत है, कमानी है, ग्रंथ है, लेकिन जो स्वरधूति है ये नहीं है, ठीक। तो उसके बाद है आगे दसवां, रीति मुक्त काव्य धारा के कवि हैं। रीत मुक्त काव्य धारा के कवि कौन है दोस्तों, तो रीत मुक्त काव्य धारा के कवि हैं ये घनानंद। फिर है ग्यारह नंबर क्वेश्चन जो कि है, हाँ रघुनंदन प्रेम परीतो तुम बिन विजय जियत बहुत दिन बीतो, उपयुक्त पंक्ति में क्या प्रयुक्त रस कौन सा है, इसमें रस होगा करुण रस, क्योंकि शोक महानस किया जा रहा है। अब देखो यही सारे हैं, मैं आपको अब डायरेक्ट और आगे बढ़ता हूं और चीजें बताता हूं। जैसे देखो कुछ क्वेश्चन देख लो, फिर आपको अखंड बा में बताता हूँ। बहुविकल्पी तो मुझे पता आप लोग सही किए होंगे, जैसे इसमें हो गया ग्यारह ग्यारह मात्रा ऐसे होगी। फिर ये जैसे क्वेश्चन है कि सुगम शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग, इसमें कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त होगा, तो ये सुग प्रयुक्त होगा, चौदहवें का सी वाला लगा लोगे। नवरत्न में समास, नवरत्न में नवरत्नों का समूह, ये द्विक समास होगा, संख्यावाची है। फिर है पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द नहीं है, इसमें से पृथ्वी का पर्यायवाची देखो भू है और वसुधा भी है, धरा भी है, ये प्रसून ये वाला हो जाएगा सही। फिर है और देखो और ऐसे काफी सारे क्वेश्चन है, तो इन सबको देख सकते हो। अब डायरेक्ट बढ़ते हैं हम आपके वर्णात्मक प्रश्न की, वर्णात्मक प्रश्न किस तरीके से आया है।
तो देखो यहाँ पर क्या है, सबसे पहला जो आया है गद्यांश वो है ये वाला, ठीक। और दूसरा गद्यांश कौन सा है, ये देखो दूसरा गद्यांश आपको दिखा देता हूँ। दूसरा गद्यांश ये वाला है, ईर्ष्या न गई तू मेरे मन से। ये सब काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट गद्यांश है। अगर आपने एक महीने पहले वाली वीडियो देखी होगी तो उसमें मैंने ये सारे गद्यांश आपको पढ़ाए थे, ठीक। अब देखते हैं हम पद्यांश कौन सा है। तो देख रहे हो सेम सेम फंस गया है पूरा। मैं आपको क्या बताया था, तुलसीदास और सूरदास के गद्यांश तैयार कर लेना। तो देखो पूरा फंसा है कि नहीं, आप बताओ। ये किसका है, मैया होना चरइयो गाय सिगरे ग्वाल घिरावत मोसे में मेरे पाई पिराए। तो इस तरीके के है। अब जैसे सूरदास का है, ठीक है, ये किसका है, सूरदास का ये है। तो इन दोनों में से एक करना था, छह नंबर यहाँ से भी कंफर्म। मतलब देखो कितना इजी आया है paper आप लोग का। और ऐसे मैथ का चाहते हो ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बिल्कुल ही इजी paper है। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि भैया इसका पीडीएफ कैसे डाउनलोड करेंगे, तो देखो आपको आना है इस पे C M help dot in इतना लिखना है, इस पर कर देना है क्लिक। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने देखो जो आ जाएगा ये वाली वेबसाइट, इस पर क्लिक करना है फर्स्ट वेबसाइट पर होम पर। होम पर क्लिक करते ही आपको नीचे आ जाना है board exam के सेक्शन पे। देखो एडमिट कार्ड है, फिर उसके बाद ऐसे फिर नीचे घुमाना रिजल्ट है, रिजल्ट के बाद आपको ऐसे देखना लेटेस्ट जॉब्स है, फिर स्कॉलरशिप है, उसके बाद ये देखो बोर्ड न्यूज है ना, बोर्ड न्यूज पर देखना UP board class tenth Hindi answer key, ठीक, इस पर कर देना क्लिक। जैसे इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने देखो ये ऐसे आ जाएगा लोड होके। तो यहाँ पर ये देखो ऐसे फिर ऊपर आना है, ये इस तरीके से देखो पूरा आपको ये ऐसे paper मिल जाएगा ना, देखो पूरा paper लोड हो चुका है जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। तो ये सब आपको यहाँ पर दिख जाएगा और इसके Solution भी यहाँ पर मिल जाएंगे आपको। तो इस पर आप जाकर देख सकते हो, क्योंकि बार बार आप लोग पूछ रहे थे तो मैं सोचा आपको बता दूं कि इसका सेट कहां पर मिलेगा, ठीक है। अब चलो दिखाता हूं कौन सा संस्कृत में आया है। संस्कृत में देखो ये है थर्ड नंबर जो कि है विश्वस्य सृष्टा ईश्वर एका। कितनी बार आपको मैं ये बताया हूं याद करने के लिए, तो उम्मीद है आप लोग याद किए रहोगे और अच्छे से करके आए होगे। फिर है नेक्स्ट, नेक्स्ट जो कि है नितराम नीचो अस्मति त्वम खेदम कूपा कदापि मा कृथा, ये वाला है, ठीक, ये वाला। तो ये वाला भी आपके हो गए पांच नंबर का है। अब बढ़ते हैं आगे। आगे जो हमारा नेक्स्ट है पांचवा नंबर, अपने पठित खंडकाव्य के आधार पर दिए गए प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर देना है। इसमें से क्या करना है, खंडकाव्य, कोई सा भी खंडकाव्य आपके जो जिले का होगा उसको कर दिए होगे, इतना तो मुझे पता ही आप कर दिए होगे। अब देखते हैं हम आगे, देखो आगे जो हमारा नेक्स्ट है वह है छठवां नंबर। छठवां नंबर क्या है, निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय। अब देखो लेखक का जो जीवन परिचय मैं आपको कितनी बार बताया था कि स्टार्टिंग का तीन चैप्टर का तैयार कर लेना, जयशंकर प्रसाद का, आचार्य राम शुक्ल का और राजेंद्र प्रसाद का। तो देखो राजेंद्र प्रसाद का आया कि नहीं, बिल्कुल आया है, तो आप लोग इसको कर दिए होगे, मुझे पता है। अब इसके बाद देखो नेक्स्ट जो पद्य में जीवन परिचय, पद्य में किसका किसका है, तो देखो पद्य में मैं बताया था सूरदास, तुलसीदास, बिहारी लाल, इनका जीवन परिचय। अब देखो इसमें से एक का जीवन परिचय करना, ये मैंने नहीं बताया था, मैथिली शरण नहीं बताया था, केदार नहीं, नहीं बताया था, लेकिन देखो बिहारी लाल बताया था, बिहारी लाल फंस गया। आप लोग देख रहे हो paper में पूरा का पूरा paper फंसा है। फिर हमारा सातवां नंबर क्वेश्चन, जो कि अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखना है जो कि इस प्रश्न पत्र में ना आया हो, आप कर देना। अब ये देखो भैया, ये आपको मैं कितनी बार बताया हूं अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य को छात्रवृत्ति के लिए एक आवेदन पत्र लिखना आपको बताया नहीं, आप लोग एकदम कमेंट में करना जरूर, कमेंट जरूर से करना अगर आपको पता होगा कि मैंने बताया है तो आपको ये चीज मैं बताया हूं पहले से, तो आप लोग कमेंट में मुझे बता देना कि हाँ भैया आप बताए थे वही आया है। क्योंकि देख रहे हो ये सब चीजें आप पुरानी वीडियो जाकर देखो, जो मैंने कोर्स दिया था कोर्स में सारे क्वेश्चन कोर्स से फंसे हैं। अब जैसे ये देखो विद्या केन वर्तते ये बताया था, चंद्रशेखर का आसित ये बताया था और ये वाला बताया था, ये वाला मैं नहीं बताया था। और देखो इसमें से दो क्वेश्चन करने थे, चाहे जो दो क्वेश्चन कर लो यार, आया है ना सेम टू सेम paper आया। अब देखो आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं आखिर कौन से क्वेश्चन है। और जितने भी क्वेश्चन है ना सारे very very most important question ही है, जितने क्वेश्चन आपको मैं यहाँ पर दिखा रहा हूं। अब ये देखो निबंध भी आ जाता है और निबंध भी मैं आपको बताया था यार। इसमें देखो क्या लिखा है, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक पर निबंध लिखना है, किसी एक पर क्या करना है, निबंध लिखना है। और मैं आपको कितनी बार चीख चीख कर चिल्ला चिल्ला कर कहा था कि एक तो पर्यावरण प्रदूषण और त्योहार, त्योहार तो मान लो ठीक है, लेकिन पर्यावरण प्रदूषण आपको बताया था ना, बार बार मैं आपको बताया था। छात्र और अनुशासन ये भी बताया था, किसी एक का करना है और दो और तीन निबंध यहाँ पर मिल गए आपको सेम टू सेम एग्जैक्ट, तो सात नंबर यहाँ से भी आपके कंफर्म हो जाए चाहिए। बहुत ज्यादा इजी था paper. तो आप लोग को बता दूं, अब ऐसे ही मैथ की तैयारी करने के लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। अगर मैथ की तैयारी करना चाहते हो पूरा पूरा paper फंस जाएगा। और मैथ की तैयारी कोई पांच सौ हजार रुपए में नहीं, मैं आपको क्या कराऊंगा, अगर कोर्स लेना चाहते हो तो उनचास रुपए में आपके लिए कोर्स भी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में लिंक है, वहां पे आपको मिल जाएगा उनचास रुपए में। बाकी आप डायरेक्टली मुझे मैसेज करके भी ले सकते हो। तो देखो इसी तरीके से paper था, और भी अगर paper का Solution चाहिए तो आप मुझे कमेंट में बताना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपको class 10 के सारे वीडियो इस पर मिलते रहेंगे।